हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हम लोगों के चैनल में। और आज हम लोग सीखने वाले हैं यूज़ ऑफ during और while. ओके, ये Grammar का टॉपिक है और हम लोग जब यूज़ करते हैं ये during और while तो दोनों का मीनिंग लगभग सेम लगता है, लेकिन इन दोनों को ग्रामेटिकली अगर देखा जाए तो यूज़ करने का तरीका डिफरेंट है। ठीक है, अब मैं आपको बताऊंगी कि during क्या है, while का मीनिंग क्या है और दोनों का आइडेंटिटी क्या है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि सेंटेंस में इसको कैसे यूज़ करते हैं, इसका ग्रामेटिकली करेक्ट स्ट्रक्चर क्या होगा। ऑलराइट, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ during क्या है। During है preposition और while है कंजंक्शन। अब preposition क्या है अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं बोलूँगी कि preposition वो वर्ड है जो नाउन और प्रोनाउन के पहले आता है। ऑलराइट, और यही preposition जो है, यही preposition जो नाउन और प्रोनाउन के आगे लगता है, ऑलराइट, इसकी वजह से इसका जो सेंटेंस है उसका मीनिंग डिफाइन होता है। ठीक है, जैसे on, at, in, okay, in the city, at the hotel, alright. तो जैसे ही हम लोग preposition लगाते हैं तो वो सेंटेंस का मीनिंग डिफाइन हो जाता है कि कहाँ पे, किस जगह, ओके, जो एरिया है उसका भी आइडिया हमको होता है कि वो बड़ा एरिया है, छोटा एरिया है, या फिर एग्जैक्ट लोकेशन है, या फिर आसपास के लोकेशन से। ओके, तो preposition का काम वो है और during उसी कैटेगरी में आता है। और जब हम लोग during यूज़ करते हैं तो उसका एक स्पेसिफिक रूल है जो हम लोग फॉलो करना है। ऑलराइट, ओके, वो रूल हम लोग जानेंगे इस video में। ऑलराइट, तब तक अभी हम लोग देखते हैं while। While conjunction है। कंजंक्शन तो बहुत इजी है। कंजंक्शन का मतलब है दो चीज़ों को जोड़ना। ऑलराइट, तो यहाँ पे while का काम क्या है, दो फ्रेजेस या फिर सेंटेंसेस को जोड़ना। ओके, दो पार्ट्स जो सेंटेंसेस होते हैं दो दो पार्ट्स में, उसको जोड़ने का काम है while का। ऑलराइट, तो चलिए देखते हैं कि सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए जब during यूज़ करते हैं और जब हम लोग while का यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने लिखा है कि during के साथ कैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए। While को दो तरीके से हम लोग यूज़ कर सकते हैं, while plus subject plus verb. Okay, example मैं अभी बताऊंगी डिटेल्स में, आप थोड़ा सा वेट कीजिए। और while को ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, while plus gerund. Okay, gerund क्या है वो भी मैं बताऊंगी आपको इस video में, थोड़ा सा वेट कीजिए। ओके, तो during के बाद नाउन होना चाहिए या प्रोनाउन होना चाहिए। While जब हम लोग यूज़ करते हैं तो सब्जेक्ट और वर्ब दोनों आना चाहिए। अगर हम लोग इस फॉर्म में यूज़ करते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं हम लोग while प्लस जेरेंड के साथ भी। ऑलराइट, तो सबसे पहले एग्जाम्पल के साथ देखते हैं during प्लस नाउन को। यहाँ देखिए, during plus noun. Some people were talking during the movie. Some people were talking during the movie. During plus noun, okay, during plus noun ऐसे यूज करते हैं हम during को। Alright, we stayed indoors during the snowstorm. During preposition, उसके बाद नाउन, स्नोस्टॉर्म। ओके, यहाँ पे while नहीं यूज़ कर सकते हम लोग। We stayed indoors while the snowstorm, ये सेंटेंस इनकरेक्ट होगा, while use नहीं होगा। यहाँ पे भी while हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। Some people were talking while the movie was on, ऐसा नहीं बोल सकते, ठीक है। During the snowstorm we stayed indoors. यहाँ पे देखिए ये सिमिलर सेंटेंस है, ये जो बैक का पोर्शन है आप उसको आगे भी लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ है, जब आप यहाँ पे नाउन हटा देंगे और कोई और चीज़ यूज़ करते हैं। ऑलराइट, during के बाद नाउन या प्रोनाउन आना ही है। ऑलराइट, ओके, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। He felt quite confident during the interview. During preposition, interview, noun. Okay, alright, I hope it's clear. During जब भी हम लोग यूज़ करते हैं उसको फॉलो करने के लिए एक नाउन होना चाहिए। ऑलराइट, तभी हम लोग during यूज़ कर सकते हैं। अगर उसके बाद सब्जेक्ट या फिर वर्ब हो, सब्जेक्ट के बाद वर्ब हो तो हमको while यूज़ करना है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट देखते हैं while का स्ट्रक्चर और उसके examples. Next, while plus subject plus verb. While plus subject plus verb. Okay, some people were talking while we were watching the movie. ये देखिए सिमिलर टू अर्लियर वन, वहाँ पे during हम लोगों ने यूज़ किया था। ओके, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे हम लोगों ने during यूज़ किया था। ऑलराइट, अब यहाँ पे while के साथ हम लोग सेम सेंटेंस बनाएंगे तो क्या स्ट्रक्चर होगा।
Some people were talking while we were watching the movie. Okay, while we were watching the movie, यहाँ पे नाउन का ज़रूरत है और वर्ब का भी। ऑलराइट, अगर ये दोनों नहीं है तो हम लोग during यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब हमको while यूज़ करना है तो ये दोनों का नेसेसिटी बढ़ जाता है। Okay, while it was snowing we stayed indoors. जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने किया था बैक पोर्शन आगे करके और फ्रंट पोर्शन को बैक में करके, वैसे यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं। While आगे आए या पीछे आए कोई दिक्कत नहीं है, बस while के साथ सब्जेक्ट और वर्ब होना चाहिए। While it was snowing we stayed indoors. Okay, while then it subject then snowing verb. Alright, तो ये स्ट्रक्चर होना चाहिए while को यूज़ करते हुए। Okay, let's move to the next point, while plus gerund. अब सबसे पहले हमको जेरंड क्या है ये पता करना है। तो जेरंड क्या होता है कि ये दिखने में तो लगेगा कि ये वर्ब है, लेकिन ये वर्ब, अ, किसी के द्वारा काम, ये काम नहीं दर्शाता, लेकिन काम के बारे में कुछ बताता है। ओके, जेरंड ये नहीं बताता कि कौन काम कर रहा है, लेकिन काम के बारे में बताता है। मैं एग्जाम्पल बता रही हूँ जिससे कि आपको ये सब क्लियर हो जाएगा। सिर्फ एग्जाम्पल वॉकिंग, अगर मैं कहूँ I am walking, alright, तो ये हो जाएगा वर्ब। ओके, अगर मैं इसको इस तरीके से बोल रही हूँ, walking is good for our health, walking is good for our health. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, कौन काम कर रहा है ये नहीं मालूम। ओके, किसने वॉकिंग किया ये नहीं मालूम, ये जनरल व्यू है, जो भी वॉक करेगा उसका हेल्थ अच्छा होगा। ओके, यहाँ पे वॉकिंग के बारे में हम लोग बता रहे हैं, तो ये दिखने में तो वर्ब जैसा लगेगा क्योंकि I N G इसके साथ में है। ओके, लेकिन काम करता है पार्टिसिपल का, पार्टिसिपल भी बोलते हैं जेरंड को। ऑलराइट, और आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए दूसरा मैं एग्जाम्पल देती हूँ जेरंड का। नेक्स्ट एग्जाम्पल देती हूँ, ईटिंग is necessary.
Okay, eating is necessary. यहाँ पे कौन खा रहा है ये नहीं मालूम। ऑलराइट, यहाँ पे ईटिंग के बारे में बताया गया है, ये जो खाने की प्रक्रिया है उसके बारे में, इसलिए ये जेरंड में काउंट होगा। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स है। Running is a good habit, okay, cooking is the hobby of many people, okay. अगर मैं कहूँ she is cooking, then वो वर्ब हो जाएगा। अब मैं कह रही हूँ कि cooking is the habit of, cooking is the hobby of so many people, then it becomes gerund और पार्टिसिपल। ओके, चलिए पार्टिसिपल को साइड में रखते हैं, अभी जेरंड के बारे में बात करते हैं। आपको देखना है अगर कोई आईएनजी फॉर्म है जिसके बारे में बात किया गया है, वो काम कोई नहीं कर रहा, उसके बारे में बात हो रही है, तब वो जेरंड बनता है। ओके, और यहाँ पे स्ट्रक्चर है while प्लस जेरंड। चलिए यहाँ पे मैं दिखाती हूँ। While watching the movie, while gerund क्या है, watching the movie, some people were talking, some people were talking, ये हो गया वर्ब। देखिए यहाँ पे मैं क्लियरली आपको बता दे रही हूँ, people were talking, people were talking मतलब यहाँ पे कौन काम कर रहा है, पीपल, तो ये हो गया वर्ब। ऑलराइट, लेकिन यहाँ पे कोई कौन काम कर रहा है ये नहीं दिखाई दे रहा, बस एक क्रिया के बारे में बात हो रही है। ऑलराइट, तब ये हो गया gerund. While watching the movie some people were talking. Okay, next is he felt quite confident while he was being interviewed. He felt quite confident while he was being interviewed. Okay, being interviewed, ING form यहाँ पे आ गया, जो कि जेरंड को ही हम लोग, अम, लेते हैं, जेरंड में लेते हैं। Okay, he was being interviewed. Next, while he was being interviewed he felt quite confident. यही आगे पीछे करके भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। राइट, बीइंग है तो ऑब्वियसली नेक्स्ट वर्ब चेंज हो जाएगा। While being interviewed he felt quite confident. So ये तीनों तरीके से हम लोग लिख सकते हैं और ऐसे ही हम लोग यूज़ करते हैं while को, ओके, जो कि टोटली डिफरेंट है during से। ऑलराइट, तो हम लोगों ने अभी क्या सीखा? During के साथ नाउन होना ज़रूरी है, while के साथ सब्जेक्ट वर्ब या फिर while के साथ जेरंड होना ज़रूरी है। नहीं तो हम लोगों को सोचना पड़ेगा कि during यहाँ पे करेक्ट है या फिर while करेक्ट है। ओके, तो ये फार्मूला अगर हम लोग लगाएं तो during और while हम लोग कभी भी गलत तरीके से यूज़ नहीं करेंगे। आपने ये लेसन अच्छे से समझा या नहीं समझा, इसके लिए मैंने कुछ क्वेश्चंस आपके लिए रेडी किए हैं। चलिए देखते हैं कि कितने आप सॉल्व कर पाते हैं। Let's see example 1।
I met Rita dash learning French. Now what is this learning? Learning is a gerund. All right, therefore we use out here while. Okay, I met Rita while learning French. Okay, next, I, I read a lot dash the summer. The summer is a noun, therefore where do we use noun? During plus noun, isn't it? So here it will be during. All right, let's move to the third one. Please don't disturb, I am speaking. Now here I am speaking. I is subject, speaking is verb. So obviously we had while plus subject plus verb. So we use while. Okay, please don't disturb while I am speaking. Is that clear? Now let's move to the fourth one. Dash the class, some people left. Dash the class. The class is a noun. So here we use during the class, some people left. He hurt himself dash rafting. Rafting is a gerund. Okay, here it is gerund. Rafting is gerund, therefore we use while. Okay, the he hurt, therefore we use while. He hurt himself while rafting. She kept speaking dash the meeting. She kept speaking during the meeting. The meeting is noun. Okay, so here we use during. All right, she kept speaking during the meeting. So I hope during and while to you all. These two words are confusing because both the words during and while shows that some work is going simultaneously with some other work. Okay, यहाँ पे दो चीज़ें एक साथ होने का इंडिकेशन देता है। While जब हम लोग यूज़ करते हैं तो उससे पहले भी कोई काम है जो हो रहा है जिसके साथ कुछ और काम ऐड हुआ है। During के साथ भी वही केस है, कुछ काम हो रहा है और उसके साथ और भी कुछ काम ऐड हुआ है। ओके, इसकी वजह से थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है, लेकिन आप लोगों को देखना है ये स्ट्रक्चर जिसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ऑलराइट, तो जब आज हम लोग यहीं तक रखते हैं, आगे दूसरे टॉपिक के साथ मैं फिर से आऊँगी। तब तक के लिए take care and have a good day.